Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ kalakand की रेसिपी। बहुत ही इजी और टेस्टी होती है, घर पर आप बना सकते हो कभी भी किसी भी टाइम। बस इसके लिए आपके पास चाहिए होता है दूध। तो यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ किलो के करीब दूध और आधा किलो के करीब दूध मैंने अलग से यहाँ पर पतीले में रखा है गर्म करने को। और इसको आपको तब तक करना, गर्म करना है जब तक यह क्वांटिटी में आधा ना रह जाए। तो देखिए यहाँ पर डेढ़ किलो के करीब दूध है और हम गैस ऑन कर देंगे और इस दूध को आपको तब तक गर्म करना है जब तक इसमें उबाल ना आ जाए, क्योंकि हमें इसका छेना तैयार करना है, इसको पनीर तैयार करना है kalakand के लिए, इसलिए इसको उबाल आने तक हम इसको गर्म करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है फुल फैट मिल्क, आप कोई कोई भी मिल्क ले सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो। तो यहाँ पर दूध में उबाल आ चुका है, अब हमें दूध को फाड़ देना है। आप सिरका है आपके पास या लेमन जूस जो भी है आप यूज़ कर सकते हो इसको फाड़ने के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पर दूसरी कढ़ाई में जिसमें मैंने रखा है आधा किलो दूध, इस पर भी हम नज़र रखेंगे। इसको हम एकदम सिम पे इसको गर्म करेंगे, एकदम क्वांटिटी आधी रह जाने तक, इसलिए इसको भी बीच बीच में हम हिलाते जाएंगे। यहाँ देखिए मैंने आ, मेरे पास सिरका इस टाइम नहीं था तो मैंने यहाँ पर लेमन सिरप था उससे ही मैंने इसको फाड़ दिया है। ये आप देख सकते हो। इसमें जो लेमन के जो सीड है वो हम इसको निकाल देंगे, ये आप देख सकते हो। अब इसको एक कपड़े की हेल्प से आप इसको छान सकते हो, इसका पानी स्टेन करना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है, इस तरह से इसका पानी हमने निकाल देना है। ये देखिए इसको हमने बिल्कुल सख्त डो सा इसको नहीं बनाना है, इसके ऊपर कोई भारी बर्तन रखने की भी ज़रूरत नहीं है, बस इससे सारा पानी निकाल देना है। और पानी निकालने के बाद इसको आपको पोटैटो मैशर से या फिर फ्लैट बॉटम वाला कोई भी आपके पास बर्तन हो, गिलास हो, उससे आप इसको मैश कर सकते हो। तो यहाँ आप देखिए मेरे पास एक गिलास था फ्लैट बॉटम वाला, उसको उससे मैं इसको मैश कर रही हूँ अच्छे से, ताकि ये जो हमारा पनीर है, हमारा ये छेना है, एकदम सॉफ्ट मलाई की तरह सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए इस तरह से आपको इसको दबाना है और अच्छे से मैश कर देना है। ये आप देख सकते हो, ये देखने में भी कितना ज़्यादा सॉफ्ट ये अब लग रहा है। इसको मैंने तीन से चार मिनट तक मैश कर दिया है। अब देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गया और एकदम मलाई की तरह, ये मक्खन की तरह एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो हमारा छेना kalakand बनाने के लिए एकदम रेडी हो चुका है। तो यहाँ देखिए दूध भी हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो गई है, मगर इसको दो मिनट के लिए मैं फिर से इसको और गाढ़ा करने के लिए सिम पे छोड़ दूँगी। तो इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से हमें इसको मिलाते रहना है थोड़ी देर और।
काफ़ी गाढ़ा हो गया है देखने में और आप देख सकते हो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो गई है। अब टाइम है शुगर डालने का। शुगर आपको डालनी है अकॉर्डिंग टू टेस्ट, मगर kalakand में शुगर आप कम ही डालो तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो इसको शुगर डाल दी है और इसको अच्छे से मिला भी दिया है। शुगर भी हमारी अच्छे से घुल गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे छेना जो हमने मैश करके रखा है। आपको छेना मैश होने ज़रूर देना है और सबसे बड़ी बात, आपको शुगर छेना डालने से पहले ही दूध में ऐड करनी है। शुगर आप छेना डालने के बाद डालोगे तो kalakand में एक शुगर का एक जो टेस्ट है वो रह जाएगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। और आपको ये फुल फ्लेम पे पकाना है ताकि इसका कलर भी चेंज ना हो और फटाफट इसको मिलाते रहना। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए। ये आप देख सकते हो, इस तरह से इसको मिलाते रहना है। ये देखने में वाइट ही रहना चाहिए। तो kalakand जो होता है एकदम मुंह में घुलने वाली मिठाई होती है, एकदम बर्फ़ी की तरह नहीं होता है ये, एक मुंह में घुलने वाली बहुत ही सॉफ्ट सी ये मिठाई होती है। तो आप देख सकते हो ये अलग-अलग बिल्कुल भी नहीं है, दूध अलग छेना अलग बिल्कुल भी नहीं है, एकदम एक क्रीमी सा टेक्सचर हमें दे रहा है, आप देख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने निकाल दिया है एक ट्रे में। मेरे पास एक थोड़ी बड़े साइज़ की ट्रे थी, इसको मैं इसलिए मैंने इसको इस तरह से आधी ट्रे में ही सेट किया है नाइफ़ की हेल्प से। आपको सेट करना है किसी भी बर्तन में जो आपके पास बर्तन अवेलेबल हो। तो मैं इस तरह से मैंने इसको नाइफ़ की हेल्प से सेट कर दिया है और इसको ओवरनाइट के लिए या तीन से चार घंटे के लिए या आप वन डे के लिए, टू डे के लिए आपको इसको छोड़ सकते हो और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और इसको निकाल के आप इसके पीसेस में इसको कट कर सकते हो। आप एक बार घर में ट्राई ज़रूर करना, आपको ज़रूर पसंद आएगा। दो से तीन इंग्रेडिएंट्स में ये बनकर तैयार होगा। तो बताना ज़रूर आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।